क्या है Indian Trader के लिए, मार्केट के लिए ये Fed Meet क्या मायने रखती है, ये सवाल हम पूछेंगे, समझेंगे निकुंज से। निकुंज हमारे साथ स्टूडियो में आ चुके हैं। गुड मॉर्निंग निकुंज। कल शाम को जैनेट येलेन जी ने भी एक बड़ा आश्वासन देने वाली स्पीच दी, वो जो है पावल साहब की बॉस हैं। तो क्या ये सेंस बन रहा है कि एक ही अलाइनमेंट रहता है, एक ही पॉलिसी मेकिंग का, दो अलग डायरेक्शन में नहीं है, तो क्या ये उम्मीद करी जा सकती है कि गवर्नर साहब फेड के वो थोड़ा एक डविश इस बार टिल्ट ले लें? आप कैसे देखते हैं ऑड्स को, कैसे देखते हैं आप?
देखिए, कल रात को यूएस एडमिनिस्ट्रेशन से या हमें you know Mrs Yellen से किस प्रकार की कमेंट्री मिली, उन्होंने ये बोला है कि वह एक बैंक्स में अगर डिपॉजिटर्स की यूएस इकोनॉमी में जितने भी बैंकिंग सेक्टर जितने भी डिपॉजिटर्स हैं, they will protect the depositors, सबसे इंपॉर्टेंट हुआ है। तो एक बात तो पक्की है कि US Market और US government and Federal Reserve will now ensure that US banking system के अंदर कोई बहुत बड़ा Co-lateral Damage नहीं होगा। ये अच्छी खबर भी है, बुरी खबर भी है। अच्छी खबर ये है जी कि Co-lateral Damage नहीं होगा, डिपॉजिटर्स का पैसा जो है एक प्रकार से इंश्योर्ड है, मगर जो एक्चुअल लॉस है वो लॉस की भरपाई कौन करेगा? लॉस तो रियल है, जो लॉस 650 750 बिलियन डॉलर के, के जो आंकड़े घूम रहे हैं इकोनॉमी के अंदर, उसका लॉस की भरपाई कौन करेगा?
बिलियन का
Because वो लॉस तो आपकी इंटरेस्ट रेट ऊपर जाने से आ चुका है।
आ चुका है।
तो ये आज अच्छी बात है कि यूएस फेड इंडिकेट कर रहा है कि किस प्रकार हम खड़े हैं और हम US Banking System को संभाल लेंगे, मगर आगे क्या होगा? अंग्रेजी में हम कहते हैं are they kicking the can down the road. अब फेड की बात करते हैं, फेड क्या कर सकता है? रेट बढ़ा सकता है। अगर रेट बढ़ाता है तो एक बात जाहिर है कि यूएस फेड को लगता है कि US Banking System एक और Rate Hike अब्जॉर्ब कर सकता है। सेकंड, एक और इंडोर्समेंट है कि इन्फ्लेशन अभी खत्म नहीं हुई है। तो मेरे हिसाब से नियर टर्म में अगर फेड रेट बढ़ाता है तो अच्छी बात है, ये मेरा पर्सनल मानना है, एक माइनॉरिटी व्यू है, क्योंकि इसका मतलब यह है कि उन्होंने एक प्रकार का इंडोर्समेंट दिया है कि US financial system rate hike absorb कर सकता है, कॉन्फिडेंस आता है, मगर वो रेट नहीं बढ़ाता है।
हम्म
तो मेरे हिसाब से ये अच्छी खबर जो लगेगी वो वास्तव में बुरी खबर है, क्योंकि इसका मतलब यह है कि यूएस फाइनेंशियल सिस्टम इस समय एक Rate Hike अब्जॉर्ब नहीं कर सकता है।
हम्म हम्म निकुंज, हमने ये जो आपकी आपने बात कही थी कल, एक्चुअली आपने बताया था कि आपको एक कॉन्ट्रा व्यू आ रहा है कि Rate Hike के बाद भी बाजार भाग सकता है, राइट?
तो डिपेंडिंग, जी हाँ, Rate Hike के बाद बाजार भागेगा।
बाद भी। तो हमने तीन इसके ऑप्शन निकाले कि एक छोटा हाइक 25 बेसिस का तो चल सकता है बाजार, बड़ा हाइक जिसकी कम प्रोबेबिलिटी है अब जो दिख रही है बट है प्रोबेबिलिटी ऑन the table, और नो हाइक की। आपके हिसाब से इन तीनों की में कैसा बाजार रिएक्ट करेगा? छोटा हाइक 25 बेसिस पॉइंट का, हम्म हम्म हम्म
50 बिप्स अगर आता है, जो कि प्रोबेबिलिटी कम है, बहुत कम है, तो मार्केट वो होगा नहीं, तो मेरे हिसाब से उस उस सिनेरियो को हटा देना चाहिए।
25 बेसिस नो हाइक,
25 बिप्स और नो हाइक।
This is just my personal view is that if there is a rate hike tomorrow markets will rally.
Okay, और अगर नहीं किया है,
नहीं Rate Hike करा तो मेरे हिसाब से मार्केट गिर जाएगा, because
क्योंकि ये डीप ट्रबल का अंदेशा है कि
जी हाँ, आपके दो मुद्दे हैं इस समय।
या
मुद्दा number one, interest rate function, which is interest rate का जो कर्व है that is a function of interest of inflation. Inflation peak out नहीं हुई है तो यूएस फेड को इन्फ्लेशन नीचे लाना ही पड़ेगा, तो वो एक ट्रेजेक्ट्री चल रही है।
हम्म।
मगर वो ट्रेजेक्ट्री अगर वो चेंज करते हैं अचानक, जो फाइनेंशियल सिस्टम में हो रहा है, इसका मतलब है कि फाइनेंशियल सिस्टम की जो कंडीशन है that is forcing the Fed to rethink that tightening part. तो जब पार्ट से अपने वेवर हो रहे हैं तो इसका क्या कारण है और क्या यूएस फाइनेंशियल सिस्टम के अंदर इस समय इतनी चिंताएँ हैं कि वह एक रेट टाइटनिंग की जो कमिटमेंट थी उससे दूर जा रहे हैं। फेड ने अभी भी अपना दो परसेंट का जो इन्फ्लेशन टारगेट है वह चेंज नहीं करा है।
वो चेंज नहीं किया।
तो बड़ी बिग पिक्चर के आर्ग्यूमेंट हम करें तो मेरा मानना है, ये पर्सनल मानना है कि अगर इंटरेस्ट रेट हाइक कल आता है और यूएस फाइनेंशियल सिस्टम को अगर फेड आकर के बोलता है कि वहाँ पे कोई सिस्टमिक रिस्क नहीं लग रहा है तो मार्केट रैली करेगा। यूएस फाइनेंशियल सिस्टम को को संभाल के रखना के लिए अलग इंस्ट्रूमेंट्स हैं और इंटरेस्ट इन्फ्लेशन फाइटिंग के अलग इंस्ट्रूमेंट्स हैं। तो फेड ये आकर अगर समझाता है तो मार्केट रैली करेगा। मगर फेड आके बोलता है तो इन्फ्लेशन ज़्यादा है मगर we been forced not to increase interest rates because of other factors, then that means that बड़ी समस्या आ रही है।
That means if Fed is worried, it is really a big worry.
If Fed is worried, we should be worried.
We should be worried, right? <laughs> Correct. लेकिन हम यहाँ इंडियन बैंकिंग सिस्टम की भी बात करते हैं निकुंज, क्योंकि कल एसबीआई के मैनेजमेंट मीट के कुछ कंक्लूड्स निकल कर आए। अब तक जो बात की जाती है क्रेडिट ग्रोथ बहुत स्ट्रांग है, लेकिन अब इस नोट में निकल कर आ रहा है शायद क्रेडिट ग्रोथ थोड़ी मॉडरेट हो सकती है। और ये बात आप भी पहले कह चुके हैं कि best of the NIMs are behind us, so इसको कैसे रीड करना चाहिए?
I am surprised with that report actually, because मुझे नहीं लग रहा है कि आसपास के आ, एक रिपोर्ट है, ऑफिशियल कमेंट है। आ, अगर आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो पंद्रह से सोलह परसेंट के आसपास की उन्होंने क्रेडिट ग्रोथ की गाइडेंस दी है। लास्ट क्वार्टर में आकर के उन्होंने क्रेडिट ग्रोथ की जो गाइडेंस थी उसको बढ़ा दिया है। तो क्या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ये बोल रहा है कि अगले साल जो क्रेडिट ग्रोथ उन्हें एफ वाई ट्वेंटी फोर में दिख रही है उसके अंदर थोड़ा सा धीमापन आएगा, क्या ये बेस की वजह से है या फिर क्या ये इकॉनमी में स्लो डाउन हो रहा है? यह बोलना बहुत मुश्किल है।
Okay,
मगर ये बात तो ज़रूर है कि जो शुगर रश हमने देखा था दो हज़ार तेईस के अंदर, खास करके लास्ट दो क्वार्टर्स के अंदर बैंकिंग सिस्टम के अंदर, वह मेरे हिसाब से इस समय पीछे हो चुका है। मुझे लगता है मार्केट अब डिफ्रेंशिएट करने लगेगा छोटे बैंक्स में बड़े बैंक्स में। जब एक राइजिंग टाइड होती है तो छोटा बड़ा मिड टियर लार्ज टियर सब एक साथ ऊपर जाते हैं। शायद हमने ये फैक्टर देखा था दिवाली के बाद से जनवरी तक।
correct,
तो बजट के बाद आपने बैंक लिया, डिडंट मैटर वेदर वो छोटा बैंक है बड़ा बैंक है, as long as you bought a financial stock market ऊपर गया था।
वो स्टॉक में आपको पैसे बने। मगर मुझे लगता है 2024 में वैसा नहीं होगा। Big banks will outperform, big banks which have a strong CASA they will outperform. Mid tier banks के अंदर जो हमने शुगर रश देता था वह खत्म हो चुका है। और स्मॉल पीएसयू बैंक्स, मैं कई बार उन बैंक्स के नाम ले चुका हूँ, स्मॉल पीएसयू बैंक जो हैं मुझे लगता है वो अंडर परफॉर्म करेंगे। यूको बैंक का डायरेक्टर साहब चार्ट फायर करिए, एसबीआई का चार्ट फायर करिए, आप साल के बिगिनिंग से देखिए इनके चार्ट्स और 52 वीक हाई से इनकी डिक्लाइन देखिए। अभी देखते हैं, आ, हम कहते हैं ना जी प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती है। यूको बैंक आप देखिए, यूको बैंक ऊपर में कितना जी छत्तीस रुपये आ गया था।
टॉप से नीचे आ गया।
52 वीक हाई से यूको बैंक 110 रुपये ऊपर है, मगर छत्तीस रुपए के आसपास था और छत्तीस रुपए से गिर गिरा करके चौबीस रुपये हो चुका है। कितनी बड़ी गिरावट आई है। एसबीआई को देखिए, आईसीआईसीआई बैंक को देखिए या बीओबी को देखिए। बीओबी मेरे हिसाब से 190-200 के आसपास गया था, 170 है अभी। देखिए एसबीआई, एसबीआई इतनी ज़्यादा गिरावट उसमें नहीं आई है। आप बीओबी को देखिए, इतनी ज़्यादा गिरावट उसमें नहीं आई है। मगर जहाँ
ये लोग 15-20 परसेंट गिरे, वो 50 परसेंट गिर गया, 36 वाला 24 हो गया, वो 50 टका गिर गया, ये 15-20 परसेंट गिरे।
हम बात नहीं कर रहे हैं, हम बात नहीं कर रहे हैं, मगर ये ऑलरेडी ये ऑलरेडी गेम चेंज हो चुका है।
हम्म हम्म
बिल्कुल निकुंज, हिंदुस्तान जिंक चौथी बार अंतरिम डिविडेंड का ऐलान किया है और क्योंकि वेदांता के पास ऑलमोस्ट 65% स्टेक है तो इसी के नाते करीब 7,125 करोड़ वहां पर भी मिलेंगे। कैश पोजिशनिंग में किस तरह के बदलाव दिखेंगे और अब यहाँ पर कैसे सेंटिमेंट्स नजर आ सकते हैं?
देखिए, आपको समझना है कि हिंदुस्तान जिंक को इंडिपेंडेंटली देखना है। हम इस कारण में नहीं जा रहे हैं कि वेदांता ने क्यों कैश निकाला, क्या वो कैश स्ट्रेटेजिक पर्पस के लिए है या नहीं है। मैं एक दो तीन चीज़ ब्रिंग आउट करता हूँ। आप जब किसी भी कंपनी को देखते हैं तो कंपनी को इंडिपेंडेंटली वैल्यू करते हैं और कंपनी की आप डिविडेंड यील्ड को देखते हैं। हाँ। तो कंपनी की जो डिविडेंड यील्ड हिस्टोरिकली काफ़ी हाई रही है, अब वो चेंज हो जाएगी बिकॉज कंपनी में से कैश निकल चुका है। सेकंड, आप इतना कैश अगर कंपनी में से निकाल रहे हैं तो कंपनी की ग्रोथ और फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स क्या होंगे। जिंक और हिंदुस्तान जिंक के अंदर जो, जो स्ट्रेंथ है वह इनकी माइनिंग सेक्टर की स्ट्रेंथ है, कमोडिटी की स्ट्रेंथ है, one of the lowest cost producers हैं दुनिया में। मगर आप क्या उस बिजनेस को आप और ग्रो कर पाएंगे क्योंकि आपने कैश ऑलरेडी निकाल लिया है। तो कुल मिलाकर के हिंदुस्तान जिंक जो एक स्टॉक था, एक ट्रेडिंग स्टॉक रहता था। जब स्टॉक नीचे जाता था साढ़े छः सात परसेंट डिविडेंड यील्ड थी इसके अंदर, कंफर्ट जोन में मार्केट आ जाता था। कमोडिटी प्राइसेस में हम देखते थे जब उछाल आता था स्टॉक आउट परफॉर्म करता था। तो ये एक डबल बेनिफिट मिलता था इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स को, cushion of uptick of high commodity prices and cushion of a high dividend yield stock. अब डिविडेंड तो इसमें आने वाला नहीं है, कैश अब एक बिलियन डॉलर से भी कम हो चुका है, जो एक ज़माने में पच्चीस हज़ार करोड़ से ऊपर होता था। मैं इन कारणों में नहीं जा रहा हूँ कि वेदांता राइट कर रहा है रॉन्ग कर रहा है, वो एक दूसरी बात है। मगर हिंदुस्तान जिंक के माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स के नज़रिए में हिंदुस्तान जिंक की डिविडेंड यील्ड अब नीचे आएगी। किसी भी स्टॉक की डिविडेंड यील्ड अगर नीचे आती है तो आपको पता है कि उसकी जो वैल्यूएशन है उनमें परिवर्तन आता है।
ओके, ऑल राइट, बहुत बहुत शुक्रिया निकुंज ये सारे एनालिसिस के लिए। तो हिंदुस्तान जिंक पर हमने डिस्कशन किया, एसबीआई के इस मैनेजमेंट कमेंट्री के बाद बैंक्स को भी आज देखेंगे।